Geometrical meaning of dot product, dot product geometrically क्या सोग करता है जी, यह हम लोग देखते हैं, देखो गौर करो, यह तुम्हारे पास vector a है, और एक डुसरा vector तुम्हारे पास क्या है, b है, इसका एक fixed magnitude है, और इसका भी एक fixed magnitude है, तभी तो यह vector है, b से ड्रा क्या हम लोग ने, bm perpendicular on oa, बीच का angle theta है, अगर हम cos theta निकालना चाहें, तो om by क्या होगा, hypotenious बोले तो ob, तो om का मान निकल जाएगा, ob cos theta, तो om equal to, मिल जाएगा, b का magnitude cos theta, राइट, और हम सब जानते हैं, बच्चों, हम सब क्या जानते हैं, कि a dot b क्या होता है, a का magnitude, b का magnitude cos theta होता है, तो a dot b equal to आगया, a का magnitude into om, क्योंकि इसे हम लोगों ने क्या प्रूप कर रखा है, om, तो बोलो, om का मान क्या निकल गया, a dot b by a का क्या magnitude, इसी om को कहा जाता है, projection of vector b, along vector a, और वो equal आगया, a dot b upon क्या, a का magnitude का, मतलब दो vector का जो dot product होता है, वो क्या करता है, एक vector का projection, दुसरे vector के along देता है, है ना, तो कह सकते हैं कि hence, geometrical meaning of, geometrical meaning of, dot product of, dot product of two vectors, gives projection of a vector, along other vector, मतलब, एक vector का अगर projection निकालना हो, दुसरे vector के along, तो क्या करना है, हम लोग को, dot product का इस्तेमाल करना है, ठीक है, तो इसमें, similarly अगर आपसे बात करता हो, projection of a, projection of vector a, along vector b, तो जिसके along करता हो, उसके magnitude से डिभाड करना है, और दोनों का dot लेना है, a मिल गया, a का projection क्या, b k long, a का projection, b k long मिल गया, ठीक है, आएए, इसमें भी कुछ question करते हैं, question बहुत important है, question नहीं करोगे, तो theory का मतलब ही नहीं है, question क्या है, find the projection of i plus j along 3i minus j plus 2k, इसका निकालना है projection, इसके along, तो जिसके along निकालना है, उसके magnitude से डिभाड कर देना है, और जिन दोनों की चर्चा हो रही है, जिन दोनों की चर्चा हो रही है, उसका dot निकालना है, क्या निकालना है, dot, तो दीस dot, 3i minus j plus kya, 2k, अब dot कैसे निकालते हैं जुन्नों, तो i का coefficient i से, 1 into 3, plus 1 into minus 1, 1 plus 0 into 2, 0 कहाँ से आया जी, इधर में है ना, k का coefficient क्या है, 0 है, अपन क्या मिल गया, under root, 3 का स्क्वाइर, plus minus 1 का स्क्वाइर, और क्या, 2 का स्क्वाइर, क्या मिल गया, 1, 3, 3, 1 into minus 1, minus 1, plus 0, बटा, under root, 9 plus 1, 10 plus 4, 14, यानि, 2 by under root, 14, this is the answer, of this question, है ना, तो projection, निकालना हो गया, बहुत आसान, एक vector का, दुसरे केलों, क्या कर सकते हैं, आप projection, बहुत ही आसानी से, निकाल सकते हैं, तो आप से कोई, पूश सकता है, कि, दो vector का, dot product, क्या बताता है, geometrically, तो आप बताना, कि, वो projection देता है, एक vector का, दुसरे केलों, इस सारे concept का, जम करके, यूज है, आने वाले समय में, इसलिए, be connected, अरिस के बाद,